Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका एनटीपीसी का सात अप्रैल का सभी शिफ्टों का एग्ज़ाम हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके सात अप्रैल के सभी शिफ्टों के एग्ज़ाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेलवे से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग सेकंड शिफ्ट के जो है प्रश्न को देख लेते हैं, उसके बाद जो आपको फर्स्ट शिफ्ट के जो है टोटल प्रश्न देखने को मिल जाएगा। तो सेकंड शिफ्ट में जो आज आपका पहला क्वेश्चन आया था, स्वदेशी आंदोलन किससे संबंधित है? जहाँ पे ऑप्शन में आपका असहयोग आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, बंग भंग आंदोलन दिया हुआ था। तो देखिए ये जो स्वदेशी आंदोलन है ना, ये आपका बंग भंग आंदोलन जिसको बंगाल विभाजन भी कहा जाता है, तो इससे संबंधित है। तो बंग भंग आंदोलन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि इसरो ने हाल ही में जो है समुद्र की सीमा रक्षा के लिए जो है कौन सा उपग्रह लॉन्च किया गया है। तो देखिए हाल ही में इसरो के द्वारा समुद्र की सीमा रक्षा के लिए जो है ये सिंधु नेत्र सैटेलाइट लॉन्च किया गया है। तो सिंधु नेत्र सैटेलाइट आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि निम्नलिखित में से संविधान का कौन सा भाग जो है संशोधित नहीं किया जा सकता है। जहाँ पे ऑप्शन में आपका मौलिक अधिकार, नीति निर्देशक तत्व, प्रस्तावना और न्यायिक समीक्षा, जिसको इंग्लिश में जो है जुडिशियल रिव्यू बोला जाता है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि ये जो न्यायिक समीक्षा है ना, ये संविधान का आधारभूत भाग है, ठीक है, जिसका संशोधन नहीं किया जा सकता है। तो जुडिशियल रिव्यू यानी न्यायिक समीक्षा जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि महात्मा गांधी को किसने जो है पूरे भारत भ्रमण करने की जो है वो सलाह दी थी। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि गांधी जी जब 21 साल तक दक्षिण अफ्रीका रहकर 1915 में जब भारत लौटे थे ना, तो भारत के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं जानते थे। जितना भी जानते थे वह सतही और किताब के बारे से, सॉरी किताब के बारे में जो भी पढ़े थे उसके बारे में जानते थे, ठीक है। और ऐसे में उनके राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले ने जो है सलाह दिया था कि वे कम से कम जो है एक बार पूरे देश का जो है भ्रमण करें। तो गोपाल कृष्ण गोखले जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि भारत में दूसरी लोक सॉरी लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे। तो देखिए भारत में दूसरे लोकसभा के जो अध्यक्ष थे ना, ये श्री एम अनंत संयम अयंगार थे। तो अनंत संयम अयंगार आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे, तो ये गणेश वासुदेव मावलंकर, जिसको जो है जीबी मावलंकर भी कहा जाता है। तो गणेश वासुदेव मावलंकर आपको याद रखना है। बात कर ले वर्तमान में कौन है लोकसभा के अध्यक्ष, तो ये ओम बिरला है जो कि सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि इनियक का जो है फुल फॉर्म पूछा गया था। तो देखिए ये जो इनियक है ना, ये विश्व का पहला इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर है और इसका जो फुल फॉर्म होता है वो electronic numerical integrator and computer होता है। तो ये फुल फॉर्म आपका करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि इनमें से हिमालय के भाग में सॉरी भाग के बारे में क्या सही है। तो देखिए हिमालय को जो है तीन भागों में बांटा गया है। कौन कौन से भाग में? तो हिमाद्री, हिमाचल और शिवालिक, ये तीन भागों में जो है हिमालय को बांटा गया है। तो आपके ऑप्शन में जो ये तीनों दिया हुआ था, तो तीनों जो आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि उन्नीस सौ उनचालीस में सुभाष चंद्र बोस ने जो है किसे हराकर कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। तो देखिए एक बार तो सुभाष चंद्र बोस जो है 1938 में सबसे पहले जो है कांग्रेस के अध्यक्ष जो बने थे वो 1938 में बने थे और उन्नीस सौ उनचालीस में जो है सुभाष चंद्र बोस ने पटाभी सीतारमैया को जो हराकर कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। तो पटाभी सीतारमैया आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि लोकसभा और राज्यसभा टीवी को जो है एक करके एक चैनल बनाया गया है, उसके हाल ही में जो है सीईओ कौन बने हैं। तो देखिए इसके जो हाल ही में सीईओ है ये रवि कपूर को बनाया गया है। तो रवि कपूर आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि दांडी यात्रा में महिलाओं को शामिल होने के लिए जो है किसने प्रेरित किया था। तो देखिए ये जो प्रेरित है ना ये सरोजनी नायडू ने किया था। तो सरोजनी नायडू आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि सहायक संधि में शामिल होने वाला पहला रियासत कौन सा था। तो देखिए सहायक संधि में जो शामिल होने वाला पहला रियासत था ना ये हैदराबाद के निजाम थे। तो हैदराबाद के निजाम आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि स्वर्ण मंदिर यानी जो गोल्डन टेम्पल है ना अमृतसर में, उसकी आधारशिला किसने रखी थी। तो देखिए स्वर्ण मंदिर की जो आधारशिला है ना ये साईं मियाँ मीर जो कि एक मुस्लिम सूफी संत थे और इन्होंने जो है दिसंबर 1588 में जो है स्वर्ण मंदिर की आधारशिला रखी थी। तो साईं मियाँ मीर जो है आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि स्वदेशी आंदोलन ये जो है किस आंदोलन के विरोध में किया गया था। तो ये मैंने आपको सबसे पहले बता दिया, बंग भंग आंदोलन आपका करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि मध्य प्रदेश का अगर संबंध भोपाल से है तो राजस्थान का जो संबंध है वो किससे होगा। तो ये आपका रीजनिंग से प्रश्न था। तो देखिए मध्य प्रदेश की जो राजधानी है वो भोपाल है, तो राजस्थान की जो राजधानी है ना वो जयपुर है। तो जयपुर आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि इसरो ने अमेजोनिया उपग्रह किस देश के लिए जो है भेजा गया था। तो देखिए ये जो अमेजोनिया उपग्रह है ना ये ब्राजील देश का उपग्रह है जिसे जो है इसरो के द्वारा भेजा गया था। तो ब्राजील आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले किस रॉकेट से भेजा गया था, तो ये P S L V C fifty one से जो है भेजा गया था। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि भारत में पहला पुलित्जर पुरस्कार किस व्यक्ति को मिला था। तो देखिए पहला जो पुलित्जर पुरस्कार है ना ये गोविंद बिहारी लाल को दिया गया था। तो गोविंद बिहारी लाल आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि किस संविधान संशोधन द्वारा जो है संपत्ति के अधिकार को जोड़ा गया था। तो देखिए ये जो चौवालीसवां जो संविधान संशोधन हुआ था ना 1978 में, इसमें जो है संपत्ति के अधिकार को जोड़ा गया था। तो चौवालीसवां संविधान संशोधन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि उत्तराखंड में हाल ही में जो है किस जगह पर भूस्खलन यानी जो लैंडस्लाइड हुआ था। तो देखिए 2021 यानी फरवरी 2021 में जो है उत्तराखंड में चमोली जगह पर जो है ये लैंडस्लाइड हुआ था। तो चमोली आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि यूएनओ के पहले अफ्रीकी महासचिव कौन थे। तो देखिए यूएनओ के जो पहले अफ्रीकी महासचिव थे ना, ये बुतरस बुतरस घाली थे। तो बुतरस बुतरस घाली आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इससे पहले आपका एनटीपीसी में पूछा गया था कि यूएनओ के पहले महासचिव कौन थे, यहाँ जो आज आपका अफ्रीका का पूछा गया है, इससे पहले महासचिव पूछा गया था सिर्फ। तो देखिए यूएनओ के जो पहले महासचिव थे ना वो ट्रिगवी ली थे, और ये किस देश से थे, तो ये नॉर्वे देश के रहने वाले थे। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि रोम जो ये क्या होता है। तो देखिए ये रोम जो है किस मटेरियल का बना होता है, तो ये आईसी चिप यानी इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का बना होता है। तो आईसी जो आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि देना बैंक और विजया बैंक का विलय जो है ये किस बैंक में हुआ है। तो देखिए इन दोनों बैंकों का जो विलय है ना ये बैंक ऑफ बड़ौदा में किया गया है। तो बैंक ऑफ बड़ौदा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये क्वेश्चन जो है ना आज से एनटीपीसी में जो आपका छः बार रिपीटेड प्रश्न है, तो ये जो है आपका एनटीपीसी का सबसे फेवरेट क्वेश्चन है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि मैग्नेटिक फ्लक्स का ऐसा यूनिट पूछा गया था। तो देखिए मैग्नेटिक फ्लक्स का जो ऐसा यूनिट होता है ना वो वेबर होता है, तो वेबर आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि आवर्त सारणी में किस एलिमेंट यानी किस तत्व का जो है घनत्व यानी जो डेंसिटी होता है ना वो सबसे अधिक होता है। तो देखिए आपका जो पीरियोडिक सॉरी पीरियोडिक टेबल होता है ना उसमें जो सबसे ज़्यादा सघन होता है वो ऑस्मियम तत्व का होता है। तो ऑस्मियम आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि भारत में जंगली गधे ये जो है कहाँ पाए जाते हैं। तो देखिए ये जो जंगली गधे होते हैं ना ये गुजरात के कच्छ के रन में पाए जाते हैं। तो कच्छ का रन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि गतिमान एक्सप्रेस झांसी से जो है कहाँ तक जाती है, जहाँ पे ऑप्शन में आपका नई दिल्ली, आनंद विहार, निजामुद्दीन तक। तो देखिए ये जो गतिमान एक्सप्रेस है ना झां सॉरी झांसी से जो है ये निजामुद्दीन तक जाता है। तो निजामुद्दीन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि इनमें से सबसे कम सघन यानी जो डेंस वाला है कौन सा भाग है, जहाँ पे ऑप्शन में आपका वायुमंडल का जो ऊपरी भाग दिया हुआ था। तो देखिए ये जो वायुमंडल का ऊपरी भाग है ना ये सबसे कम सघन यानी डेंस भाग है। तो वायुमंडल का ऊपरी भाग जो है आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि किस समिति का संबंध कृषि साग फसल से है। तो देखिए ये जो खुसरो समिति है ना, इसका संबंध जो है कृषि साग फसल से है, तो खुसरो समिति आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि ओलिजो सॉरी ओलिगोपॉली टर्म जो ये किससे संबंधित है। तो देखिए ये जो ओलिगोपॉली है ना, ये आपका ओपेक का एक उदाहरण है, तो ओपेक आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि 2021 में एनएसओ यानी नेशनल स्टैटिक ऑर्गेनाइजेशन का प्रेडिक्शन जो है कितना परसेंट जो है वो ग्रोथ रेट रहा है यानी जीडीपी का रहा है। तो जहाँ पे ऑप्शन में आपका माइनस सेवन पॉइंट फाइव परसेंट दिया हुआ था, तो देखिए माइनस सेवन पॉइंट फाइव जो है वो प्रेडिक्शन रहा था, तो माइनस सेवन पॉइंट फाइव आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है। तो देखिए विश्व का जो सबसे गहरी झील है ना, ये बैकाल झील है, तो बैकाल झील आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि कौन सा राज्य 75% जो है निजी नौकरी देने की बात कही है। तो देखिए ये जो हरियाणा राज्य है ना, ये 75% जो है निजी नौकरी देने की बात कही है, तो हरियाणा आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि करिचपल्ली नृत्य जो ये कहाँ का है। तो देखिए ये जो करिचपल्ली नृत्य है ना, ये लक्षद्वीप का नृत्य है, तो लक्षद्वीप आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि वेदर प्रेडिक्शन यानी फोरकास्टिंग के लिए जो है किस कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। तो बहुत सारे बच्चे जो है सुपर कंप्यूटर मार के आए हैं, तो मैं आपको बता दूं कि वेदर प्रेडिक्शन यानी फोरकास्टिंग के लिए जो है ये हाइब्रिड कंप्यूटर का प्रयोग किया जाता है, तो हाइब्रिड कंप्यूटर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि हिस्टोग्राम जो है ये क्या मेजर करता है यानी क्या मापता है। तो देखिए ये जो हिस्टोग्राम है ना, ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डाटा को मापता है, या फिर ऑप्शन में आपका स्टैटिस्टिक्स दिया होगा, तो इन दोनों में से जो भी दिया होगा ना वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि श्रम मानधन योजना के तहत 60 वर्ष की उम्र के बाद लोगों को जो है कितना पैसा प्रति माह मिलेगा। तो देखिए श्रमधन योजना के तहत जो है 60 वर्ष की उम्र के बाद ये जो है तीन तीन हज़ार रुपये जो है वो प्रति माह दिया जाएगा, तो तीन हज़ार रुपये जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब जो हम लोग प्रथम पाली के क्वेश्चंस को देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन आया था कि अष्टाध्यायी पुस्तक के लेखक कौन है। तो देखिए ये जो पुस्तक के लेखक है ना, ये महर्षि पाणिनि द्वारा रचित संस्कृत व्याकरण का जो एक अत्यंत प्राचीन ग्रंथ है, तो महर्षि पाणिनि आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि उड़िया का संबंध अगर उड़ीसा से है तो मलयालम का संबंध जो है ये किससे होगा। तो देखिए ये जो आपका रीजनिंग से प्रश्न पूछा गया था, तो देखिए ये जो उड़िया भाषा ये उड़ीसा राज्य में बोला जाता है और ये जो मलयालम भाषा है ना ये केरल में बोला जाता है, तो केरल आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था। तो देखिए अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी ना, उस समय जो भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था, तो लॉर्ड कैनिंग आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि नेल्सन मंडेला को जो है किस द्वीप पर गिरफ्तार किया गया था। तो देखिए नेल्सन मंडेला को जो है ये रॉबेन द्वीप जो कि दक्षिण अफ्रीका में है, इस द्वीप पर जो है गिरफ्तार किया गया था। तो रॉबेन द्वीप आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि UNIDO की स्थापना कब हुई थी। तो देखिए UNIDO का जो फुल फॉर्म होता है ना वो United Nations Industrial Development Organisation होता है और इसकी जो स्थापना है ये 17 नवंबर 1966 को हुआ था। तो 17 नवंबर 1966 आपका करेक्ट हो जाता। बात कर ले UNIDO का मुख्यालय कहाँ पर है, तो ये वियना ऑस्ट्रिया में है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि कंदरिया महादेव मंदिर ये जो है कहाँ पर स्थित है। देखिए आपका राज्य नहीं पूछा गया था, पूछा ये गया था कि एग्जैक्टली कि कहाँ पर स्थित है। तो देखिए ये जो कंदरिया महादेव मंदिर है ये शिव भगवान का मंदिर है जो कि आपका खजुराहो मध्य प्रदेश में स्थित है। तो खजुराहो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। बात कर ले कंदरिया महादेव मंदिर का निर्माण ये जो है किसने करवाया था, तो देखिए इस मंदिर का जो निर्माण है ना ये चंदेल वंश के राजा विद्याधर ने करवाया था, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि लोकटक झील ये जो है किस राज्य में स्थित है। तो देखिए ये जो लोकटक झील है ना ये आपका मणिपुर राज्य में स्थित है, तो मणिपुर आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के सीमाओं का विस्तार जो है ये किस अनुच्छेद में वर्णित है। तो देखिए राज्य और केंद्र पर, सॉरी केंद्र शासित प्रदेश के बाउंड्री का जो विस्तार है ना ये आपका अनुच्छेद तीन में वर्णित है, तो अनुच्छेद आपका तीन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि जल में घुलनशील विटामिन कौन सा होता है। तो देखिए जल में जो घुलनशील विटामिन होता है ना वो विटामिन बी और सी होता है, लेकिन आपके ऑप्शन में जो है बी और सी नहीं दिया हुआ था, विटामिन बी वन दिया हुआ था। तो देखिए विटामिन बी वन जो आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले वसा में घुलनशील कौन कौन सा विटामिन होता है, तो देखिए वसा में घुलनशील जो है आपका विटामिन ए, डी, ई और के होता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि समर्थ योजना ये जो है किससे संबंधित है। तो देखिए ये जो योजना है ना ये आपका कपड़ा कारोबार के क्षेत्र या फिर वस्त्र क्षेत्र से संबंधित है, तो वस्त्र क्षेत्र आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। अगर पूछा गया होगा कि किस मंत्रालय से संबंधित है तो फिर आपका कपड़ा मंत्रालय फिर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि लाइन और डॉट मैट्रिक्स कंप्यूटर के किस प्रकार के भाग है। तो देखिए ये जो लाइन और डॉट मैट्रिक्स है ना ये प्रिंटर का एक भाग है, तो प्रिंटर जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि NPCIL का मुख्यालय कहाँ पर है। तो देखिए NPCIL का जो फुल फॉर्म होता है ना वो Nuclear Power Corporation of India Limited होता है और इसका जो मुख्यालय है ये मुंबई महाराष्ट्र में है, तो मुंबई आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि विवेकानंद स्मारक शिला ये जो है कहाँ पर स्थित है। तो देखिए ये जो विवेकानंद स्मारक शिला है ना ये आपका तमिलनाडु के कन्याकुमारी में समुद्र में स्थित एक स्मारक है। तो अगर राज्य पूछा गया होगा तो तमिलनाडु आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा और यदि अगर स्थान पूछा गया होगा ना तो फिर आपका कन्याकुमारी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि सागा 220 क्या है? तो देखिए ये जो सागा 220 है ना, ये आपका एक प्रकार का सुपर कंप्यूटर है, तो सुपर कंप्यूटर आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि उपराष्ट्रपति के चुनाव में कौन-कौन भाग लेते हैं। तो देखिए उपराष्ट्रपति के जब चुनाव होता है ना, तो उसमें जो लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य भाग लेते हैं, तो लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि लॉर्ड डलहौजी ने किसे जो है चेरी की संज्ञा दी थी। तो देखिए लॉर्ड डलहौजी के द्वारा जो है ये अवध को चेरी कहा गया था, तो अवध आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि लाइटनिंग कंडक्टर के समय कौन सा गैस जो है वो उत्पन्न होता है। तो देखिए लाइटनिंग कंडक्टर के समय जो है आपका नाइट्रोजन गैस जो है वो उत्पन्न होता है, तो नाइट्रोजन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि अपने अंतर्राष्ट्रीय डेब्यू मैच में जो टेस्ट में किसने लगातार तीन बार शतक लगाया था। यहाँ पे जो टेस्ट के बारे में पूछा गया था, तो देखिए टेस्ट में जो है अपने डेब्यू मैच के बाद जो है लगातार मोहम्मद अजरुद्दीन ने जो है तीन बार शतक लगाया था, तो मोहम्मद अजरुद्दीन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि यूएनओ की विश्वविद्यालय कहाँ पर गठित की गई थी। तो देखिए यूएनओ की जो विश्वविद्यालय है ना, ये आपका टोक्यो जापान में गठित किया गया था, तो टोक्यो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। और कभी इसका गठन किया गया था तो ये 1975 में किया गया था, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि किस वासराय ने जो है पंचायत को स्वनिर्भर बनाने के लिए जो है काम किया था। तो देखिए पंचायत को जो है स्वनिर्भर बनाने के लिए जो है ये लॉर्ड रिपन ने काम किया था, तो लॉर्ड रिपन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि एनएसई यानी जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज जो कि आपका बम्बई में है, ये किसके सिफारिश पर गठित किया गया था। तो देखिए एनएसई को जो है ये फेरवानी समिति के जो है सिफारिश पर गठित सॉरी गठन किया गया था, तो फेरवानी समिति आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि लाइनक्स और एम एस डॉस ये जो है क्या है। तो देखिए ये जो लाइनक्स और एम एस डॉस है ना, एक प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो ऑपरेटिंग सिस्टम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि स्प्रेडशीट को और किस अन्य नाम से जाना जाता है, यानी जो स्प्रेडशीट का जो है अदर नेम पूछा गया था। तो देखिए स्प्रेडशीट को जो है एम एस एक्सेल इसका अन्य नाम है, तो एम एस एक्सेल आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि स्पेस एक्स ने हाल ही में जो है एक साथ कितने उपग्रह को लॉन्च करके जो है विश्व रिकॉर्ड बनाया है। तो देखिए स्पेस एक्स के द्वारा जो है 2021 में जो है 143 सैटेलाइट को छोड़कर जो है ये विश्व रिकॉर्ड बनाया गया है, तो 143 उपग्रह आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि 2021 में भारत का तीसरा स्कॉर्पियन टाइप आईएनएस कौन सा लॉन्च किया गया है। तो देखिए 2021 में जो भारत का तीसरा और स्कॉर्पियन टाइप जो आईएनएस है ना, आईएनएस करंज को जो है लॉन्च किया गया है। तो आईएनएस करंज आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि नई रोशनी योजना ये जो है किससे संबंधित है? तो देखिए नई रोशनी जो योजना है ना, ये आपका अल्पसंख्यक महिलाओं के उत्थान से संबंधित है। तो अल्पसंख्यक महिलाओं जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि जहाज को किस बंदरगाह पर तोड़ा जाता है? तो देखिए ये जो जहाज है होते हैं ना, इसे जो अलांगा गुजरात के भावनगर जिले में स्थित एक शहर है, तो अलांगा में जो है इसे बंदरगाह को तोड़ा जाता है। सॉरी, अलांगा गुजरात बंदरगाह पर जो है इस जहाज को तोड़ा जाता है। तो अलांगा गुजरात आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि एफ आई ए एफ यानी International Federation of Film Archives Award 2021 में जो है ये किस अभिनेता को मिला है? तो देखिए एफ आई एफ 2021 में जो है ये अमिताभ बच्चन को दिया गया है। तो अमिताभ बच्चन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो है नाना साहब ने किस महल का उपयोग जो है मुख्यालय के तौर पर किया था? तो देखिए अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी ना, नाना साहब ने कानपुर से जो है नेतृत्व किया था और ये जो है बिठूर महल का उपयोग जो है मुख्यालय के तौर पर किए थे। तो बिठूर, बिठूर जो आपका महल है ना, यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट आपका एक आया था कि महात्मा गांधी के जेल जाने के बाद जो है नमक सत्याग्रह के मार्च को आगे किसने बढ़ाया था? तो देखिए इसका जो ऑप्शन है वो मुझे नहीं मिला है। अगर आप एग्ज़ाम देकर रहे हैं तो आप इसका जो है आंसर जो है वो कमेंट करके बता सकते हैं। तो इतने क्वेश्चन जो है आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले हैं जो कि हंड्रेड परसेंट रियल और जेन्युइन है। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चैनल पर नए गए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.